नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sportsyaari में। मैं हूं आपके साथ चारू पारिक। तो CRICKET जगत में जो नाम कल से सबसे ज्यादा लिया जा रहा है वो नाम है RINKUSINGH का। हर जगह हर प्लेटफॉर्म पर सिर्फ RINKUSINGH ही छाए हुए हैं। सब इस बारे में बात कर रहे हैं कि RINKUSINGH की पारी को देख करके उन्हें क्या फील हुआ। सोशल मीडिया पर अगर आप देखें तो लोग ट्वीट कर रहे हैं, बड़े बड़े सितारे, फिल्मी सितारों से लेकर CRICKET जगत के सितारे सभी RINKUSINGH की पारी के बारे में बात कर रहे हैं और उन्हें अप्रिशिएट भी कर रहे हैं। लेकिन शायद बहुत ही कम लोगों को ये पता होगा कि उस MATCH के दौरान, उस पारी के दौरान RINKUSINGH के दिमाग में क्या चल रहा था और उस MATCH के बाद उन्होंने क्या फील किया। तो इस MATCH के बाद RINKUSINGH ने खुद इस बारे में बताया है। RINKUSINGH ने बताया कि जब मैं वहां पर बल्लेबाजी कर रहा था तब मैं बस छक्के लगाए जा रहा था। एक छक्का लगा, दूसरा लगा, तीसरा लगा और जब मैंने ये देखा कि अब 2 बॉल पर 10 रनों की जरूरत है, तब मुझे ये लगा कि ये टारगेट तो अचीव किया जा सकता है। तब मैंने बिलीफ दिखाया और मैंने ये करके दिखाया। और वाकई RINKUSINGH का बिलीफ काफी काम आया। कोलकाता नाइट राइडर्स को उन्होंने एक ऐसी जीत दिला दी जिसका भरोसा शायद उस टीम को भी नहीं था। तो चलिए इसके साथ ही बात करते हैं उनकी हार्डशिप्स की। RINKUSINGH ने इस जीत के बाद अपनी हार्डशिप्स पर भी खुल के बात की। उन्होंने बताया कि मेरा जीवन संघर्षों से भरा रहा था। यहां तक पहुंचने की जर्नी काफी डिफिकल्ट रही, रास्ते में काफी कठिनाइयां आई। उनके जो पिताजी थे वो एलपीजी सिलेंडर की डिलीवरी किया करते थे और अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए वो भी अपने पिताजी की इस काम में मदद करते थे। वहीं RINKU ने यह भी बताया कि उनको इस दौरान साफ सफाई का एक काम भी ऑफर किया गया था, लेकिन इस काम से उन्होंने साफ मना कर दिया और उन्होंने अपने CRICKET पर पूरा फोकस किया, काफी ज्यादा मेहनत की और आज वो इस मुकाम पर पहुंच गए हैं। ऑक्शन की बात करें तो RINKUSINGH को ऑक्शन में 80 लाख रुपए के बड़े अमाउंट में खरीदा गया था। इस बारे में RINKUSINGH ने कहा कि 80 लाख एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है, मेरी फैमिली ने कभी इतना बड़ा अमाउंट नहीं देखा था और जब मुझे 80 लाख रुपए में खरीदा गया तो मेरा परिवार जाहिर तौर पर काफी ज्यादा खुश था। हालांकि उन्होंने ये भी बताया कि जब ऑक्शन चल रहा था तब उनके घर पर लाइट चली गई थी और फिर उनको फोन में ही ये सारा ऑक्शन देखना पड़ा, लेकिन उनका परिवार इस चीज से काफी ज्यादा खुश था। वहीं इस पारी की बात करें, इस MATCH की बात करें तो शाहरुख खान की टीम है कोलकाता नाइट राइडर्स और इस टीम को RINKUSINGH ने जीत दिलाई तो शाहरुख खान भी खुशी से झूम उठे। ट्विटर पर भी उन्होंने अपनी खुशी जाहिर की, RINKUSINGH को अप्रिशिएट भी किया। वहीं उन्होंने RINKUSINGH को इस MATCH के बाद पर्सनली कॉल भी किया। RINKUSINGH ने बताया कि शाहरुख खान का मुझे कॉल आया, लेकिन मुझे शर्म आ रही थी, मैं ठीक से उनसे बात ही नहीं कर पाया। वहीं बात करें उनके परिवार की तो उनकी माताजी ने उन्हें हमेशा से सपोर्ट किया, लेकिन उनके पिताजी ने कहा कि मैं इसे सपोर्ट नहीं करता था और मैंने इसको CRICKET का ना बैट खरीद के दिया ना ही CRICKET का किट खरीद करके दिया। इसने जो भी किया अपनी मेहनत से सब कुछ किया है। लेकिन अब इस जीत के बाद में जब RINKUSINGH इतने बड़े स्टार बन चुके हैं तब उनके पिताजी ने भी ये कहा, दुनिया भर से मुझे कॉल आ रहे हैं, लोग मुझे कॉल करके मेरे बेटे को अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो अब मुझे काफी ज्यादा गर्व महसूस हो रहा है, काफी ज्यादा खुशी हो रही है। वहीं RINKUSINGH ने यह भी बताया कि सुरेश रैना उनके फेवरेट खिलाड़ी हैं। सुरेश रैना भी उनकी तरह बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं और उसी पोजीशन पर वो भी बल्लेबाजी करते हैं जिस पोजीशन पर सुरेश रैना बल्लेबाजी किया करते थे और उन्हें भी IPL का सबसे बेहतरीन खिलाड़ी बताया जाता था, तो वो भी सुरेश रैना की तरह ही एक बड़े IPL स्टार बनना चाहते हैं। इसके साथ ही RINKU Singh ने यह भी उम्मीद जताई है कि उनका सपना है वो टीम इंडिया के लिए खेले और अब इस पारी के बाद में उनको ये उम्मीद है कि अब जल्द ही वो टीम इंडिया के लिए खेलने वाले हैं। इतना ही नहीं, इसके साथ ही उन्होंने अपने कोच चंद्रकांत पंडित जी की भी काफी तारीफ की। उन्होंने कहा कि हर सिचुएशन में, हर हालात में वो हमें सपोर्ट करते हैं और उनका सपोर्ट मेरी सफलता के पीछे एक बहुत बड़ा राज है। तो फिलहाल RINKU Singh की बात करें तो इस पारी के बाद तो वो सुपरस्टार बन चुके हैं, लेकिन काफी टाइम से वो यहाँ तक पहुंचने के लिए मेहनत कर रहे थे और अब उनकी ये मेहनत फाइनली रंग ला चुकी है और अब सब RINKU Singh को जान चुके हैं। सिर्फ इंडिया में नहीं बल्कि बाहर भी RINKU Singh के चर्चे किए जा रहे हैं। तो फिलहाल RINKU Singh से जुड़ी इस स्टोरी में इतना ही, लेकिन RINKU Singh और CRICKET से जुड़ी इसी तरीके की तमाम बड़ी स्टोरीज के लिए आप देखते रहिए Sports Yaari और डिस्क्रिप्शन में My11 Circle का जो लिंक मौजूद है उस पर जाकर के आप ऐप को जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए। देखते रहिए आप Sports Yaari, लेकिन फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।